Bollywood superstar Aamir Khan हाल ही में नॉवेलिस्ट और कॉलमिस्ट शोभा डे की नई book Insatiable my hunger for life के प्रमोशन इवेंट में शामिल हुए थे। इस दौरान जब आमिर से पूछा गया कि डे के रोल के लिए कौन सी एक्ट्रेस ठीक रहेंगी, इस पर Lal Singh Chaddha एक्टर ने आलिया भट्ट, दीपिका पादुकोण और प्रियंका चोपड़ा का नाम लिया। इसके बाद डे ने उन्हें याद दिलाया कि वो kangana ranaut को भूल चुके हैं। इसके बाद आमिर ने उन्हें एक स्ट्रॉन्ग एक्ट्रेस कहा और इस बात पर भी सहमति जताई कि कंगना भी डे के रोल में अच्छी फिट होंगी। वहीं aamir khan की वीडियो पर कंगना ने अपने ट्विटर हैंडल पर रिएक्शन दे दिया। एक्ट्रेस ने लिखा, बेचारा aamir khan, हा हा हा। उन्होंने ऐसा ढोंग करने की पूरी कोशिश की जैसे उन्हें पता ही नहीं कि मैं 3 बार नेशनल अवार्ड विनिंग एक्ट्रेस हूँ। जिनको उन्होंने मेंशन किया उनमें से किसी के पास एक भी नहीं है। Thank you at the rate day Shobha ji, मुझे आपका रोल प्ले करना अच्छा लगेगा। कंगना ने आगे लिखा है कि शोभा जी और मेरे राजनीतिक विचारों के बीच विरोध है, लेकिन ये उन्हें मेरी आर्ट, कड़ी मेहनत और मेरे क्राफ्ट के लिए डेडिकेशन को स्वीकार करने से नहीं रोकता है, जो किसी की अखंडता और वैल्यू सिस्टम का रिफ्लेक्शन है। आपकी नई बुक के लिए आपको शुभकामनाएं मैम। सॉरी, मेरे पास पहले ही 4 नेशनल अवार्ड हैं और एक पद्मश्री। मेरे फैंस ने याद दिलाया कि मुझे ये भी याद नहीं है कि मेरे पास कितने हैं। कंगना ने शोभा डे की तारीफ करते हुए आमिर द्वारा बताई गई एक्ट्रेस पर भी तंज कसा। दरअसल एक ट्विटर यूजर के कमेंट पर कंगना ने लिखा, हाँ हाँ, वो सेल्फ मेड, तेज तर्रार और सुपर इंटेलिजेंट है। वो क्यों चाहती हैं कि कोई बेसिक उनकी भूमिका निभाए। मैं बहुत लकी हूँ कि उन्होंने मुझे याद किया और मुझे शोभा जी का किरदार निभाना अच्छा लगेगा। उग्रवादी पुरुषों की दुनिया में ये गर्ल लव है। वर्क फ्रंट की बात करें तो कंगना कई प्रोजेक्ट्स में बिजी हैं। वो जल्द ही फिल्म इमरजेंसी में नजर आएंगी। हाल ही में टीम ने फिल्म के असम शेड्यूल को पूरा कर लिया। इस फिल्म में कंगना पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी का किरदार निभाएंगी। फिल्म 1975 से 77 के बीच आपातकाल के दौरान भारत में राजनीतिक उथल-पुथल पर आधारित है। इतना ही नहीं, कंगना इस पीरियड ड्रामा का निर्देशन भी कर रही हैं।